युनिसेफ और समगर शिक्षा उत्तर प्रदेश द्वारा प्रस्तुत ये कारिक्रम चन पहल अब आज के पिरोग्राम की बात शुरू करें तो शिक्षा के अधिकार अधिनियम के लिए जो बातें पूरी की जाने जाहिए उनमें से एक बहुत ही जरूरी बात है स्कूल में विद्याले प्रबंध समिती यानि की SMC का गठन और उसके सदस्यों द्वारा अपने सभी कारियों और जिम्मेदारियों को पूरा किया जाना ठीक कहा तुमने तो चलिए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आज बात करते हैं SMC के सदस्यों की भूमिका और जिम्मेदारियों के बारे में मतलब कि उन्हें जो काम काज पूरे करने हैं उनके बारे में हाँ काकी तो इस बारे में मैंने जब अपने इलाके के एक स्कूल की अध्यापक से बात की तो उन्होंने जो बताया वो में आपको भी सभाती हैं हाँ भाईो बेनों समझ लीजिए यही है हमारा आज का प्रेरत संदेश दिखिए जहां तक SMC की भूमी का और जिम्मेदारियों की बात है तो मुखे रूप से समयती को शिक्षा के अधिकार अधिनियम में कई गई बातों के अनुसार स्कूल में एक आदर्श वातावरन तयार करना होता है इस अधिनियम में जिन बाल अधिकारों की बात की गई है तो उन्हें पूरा करने के लिए काम करना होता है बच्चों के समुचित विकास और अधियापकों द्वारा अपने करतवयों को पूरा किये जाने पर भी ये समयती ध्यान देती और इस बारे में कोई समस्या सामने आए तो उसे दूर करते हुए स्कूल में अनुशासन के साथ साथ बच्चों के लिए प्यार और दुलार भरा एक सहज वातावरण भी तयार करती है बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया भई इन मास्टर जी ने तो गागर में सागर भरते हुए SMC की जिम्मेदारियों की लगभग पूरी बात ही बता दे खाका की और इन ही बातों को अब हम विस्तार से समझते हैं अपनी आज की नाटिका से मामा जी तो मतलब ये तुम्हारि बादी ल разрcing 17 है यह आरति है यह बड़ी बेहन की बेटी यह लखनों में रहती है और वहां एक अख़बार के लिए काम करती है इसे लिखने पढ़ने का बहुत शोक है अच्छा अच्छा अब खुश है बेटी तुमसे मिलकर और आरती यह हैमलता बेहन है हमारे गोपी के स्कूल में जो वि अध्याले प्रबंध समीती या एसनसी होती है ना तो नियम के अनुसार इसके अध्यक्ष या उपाध्यक्ष में से किसी एक के पत्पर कोई महिला ही होनी चाहिए तो आज कल ये जिम्मेदारी मैं ही संभाल रही हूँ वैसे मेरे बेटी इसे स्कूल की साथ से कक्षा में बढ़ती है और कही है मलता बेहन कैसे पधारना हुआ अरे पधारना तो पढ़ा ही तुम्हारा बेटा चार-पांच दिन से स्कूल जोनी आ रहे है आकर क्या हुआ उसे वो बात यहां के गोपी को बुखार आ गया था क्या डॉक्टर को दिखाया तो वो बोला कि ये वाइरल बुखार है कम से कम तीन दिन तो रहेगा ही इसलिए गोपी आराम करे अच्छा तो अब कैसा है गोपी अब तो ठीक है कल से जाएगा वो स्कूल पर तुम स्कूल में इसकी छुट्टी की अरजी तो भिजवा देते ये तो खुदी आकरब बता देते जानता हूँ है मलता बेहन पर दो तिन दिन मंडी के काम में लगा रहा पर सच बोली आप लापरवाही तो दिखाई मैने इस मामले में बेहन जी जो कोई बच्चा स्कूल ना आए तो उसकी कितनी चिंता रहती है आपको आर्थी ये तो हम SMC वालों का फर्ज है देखो हमें ये कोसिस करनी होती है कि इलाके में 6 से 14 साल की उमर का हर बालक बाले का स्कूल में दाखिला जरूर ले और साथ ही रोच स्कूल भी आए जी हाँ ये बात तो बहुत जरूरी है अब कोई बच्चा किसी कारन से बीच में पढ़ाई छोड़ दे ऐसा नहीं होना चाहिए ना इसलिए जब कोई बच्चा कुछ दिनों तक स्कूल नहीं आता तो ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उसके घर जाकर पता करें कि वो बच्चा स्कूल क्यों नहीं आ रहा है ताकि ना आने के कारन को दूर किया जा सके अब जैसे ही हेड मास्टर जीस से मुझे गोपी के बारे में पता चला अब मैं चल पढ़े उसका पता करने का बहन जी मुझे एसेमसी का काम बहुत महत्वपोर न लग रहा है आप मुझे इस बारे में कुछ और बताईए मैं चाहती हूँ कि मैं शहर जाकर अपने अखबार में इस बारे में लिखूँ ताकि इस जन पहल के बारे में लोगों को पता चले हाँ आर्थी ये तो बहुत अच्छी बात होगी हो और पूरी पारदर सिता के साथ हो खर्च का हिसाब समीति को भी पता होना चाहिए इसके अलाबा जो विद्याले के विकास के लिए अनुदान रासी तै होती है उससे भी साफसफाई के लिए जरूरी समान खरीदा जाए या इसकूल में पढ़ाई लिखाई के लिए कि पूरी पारदर्शीता रखी जाती है कि बर्दी की सप्लाई में किसी विचॉलिय की कमिशन का हिस्सा ना हो इसके लिए SMC को ध्यान देना चाहिए और इसी तरहा बच्चों को स्कूल में दोपहर का खाना दिये जाने की बात है हाँ बहन जी बच्चों को ये खाना तो मुफ दिया जाता है ना हाँ लेकिन SMC के सदस्यों को इस बात का ध्यान देना चाहिए कि ये भोजन पौस्टिक हो परियाप्थ हो ताजा हो और इसे पकाने वा परोस्ते समें साफ सपाई का पूरा ध्यान रखा जाता हो अच्छा अच्छा इसमें एक बात और है वो कौन सी बहन जी SMC को अपने कारे पूरे करने के लिए इलाके के लोगों के सहयोग और समर्थन की जरूत होती है तो इसके लिए उन्हें जागरूप बनाने के लिए हम सभायादी करते रहते हैं ये भी तो हमारा एक जरूरी काम है आरती, SMC के काम तो बहुत सारे हैं और बहुत जरूर भी हैं हाँ, बहुत सारे काम और जो काम मैंने तुम्हें बताए वो भी बहुत बिस्तार के साथ पूरे किये जाते हैं तो कुछ और बताए ना इस काम के बारे में आतीव कलना हमारी SMC की बैटलक है तुम उसमें आ जाओ सब जानकरी दिलवा देंगे हम तुमें जी ज़रूर ज़रूर आउंगी मैं और अब बारी है इस लोग गीट को सुनने की और दोस्तों इस लोग गीट में लेलहाती जूमती फसलों के बारे में क्या सुन्दर कहा गया है अब की फसली हुई री बड़ी प्यारी के उंगी बसले मेरी पहना फिली री कैसी सरी सो फीली पीली सुने सुने री सकी सुने सुने री सकी प्यारी सजी रही न्यारी न्यारी सुने सुने री सकी प्यारी सजी रही न्यारी न्यारी अब की फसली हुई री बड़ी प्यारी अरे क्यों रे चंदू तू तो लोग गीत सुनके खूब जूम रहा था भूल गया था कि पिरोग्राम में बैठा है अरे नहीं काकी मुझे पिरोग्राम की हर बात याद है मुझे पता है कि अब तुम एक मज़ेदार रोचक बात बताने वाली हो अच्छा भई हम जो बात कहते हैं न कि बच्चा जब स्कूल जाए तो पूरे घर को बढ़ा लिखा बनाए तो भई आज मुझे अपने महले की लच्च मी याद आ गई वो क्यू काकी वो कहती है कि मेरी बच्ची तो स्कूल जाती तो मैं घर में उससे कहती हूँ कि सुधा मुझे को अपनी किताब पढ़ कर सुना अच्छा हाँ लच्मी कहती है कि इस तरहां उसे किताब में लिखी साफ सफाई, खान पान और अंध बिस्वास को मिटाने वाली कई बाते सीखने को मिलती है तो भाई बच्चों को पढ़ाओ और खुद भी सयाने मन जाओ क्योंकि ज्यान से हमारा नाता जीवन में नई खुशियां है लाता और भाईो बहनों अगर आपने अपने स्कूल जाने वाले बच्चे से कोई काम की बात सीखी हो तो उसे हमें लिख कर भेजिए हम उसे अपने पिरोग्राम में शामिल करेंगे भाईयो बेहनों अगर आप अपनी बात हम तक पहुंचाना चाहते हैं या विद्याले प्रबंद समीति के बारे में कोई जानकारी चाहते हैं या कारेक्रम के बारे में कोई सुझाव देना चाहते हैं तो इस पते पर लिखें हमारा पता है समागर शिक्षा उत्तरप्रदेश सर्व शिक्षा अभ्यान ओफिस विद्या भवन प्रथम तल फर्स्ट फ्लो निशांत गंज लखनव 226 007 तो अब जन पहल के अगले कारेक्रम तक विद्या और अपनी काकी और अपने चंदू को आग्या दिजे जैहिं आज माता पिता ने है ठानी विद्या ने प्रवन समीरी में बागी दानी है ठानी